हेलो एवरीवन वेलकम टो माई यूट्यूब चानल आज मैं आपके सामने मेकप कर रही हूं और यहां पर मैंने ब्लू आई मेकप किया था सबसे पहले मैंने सीटियम करने के बाद कलर करेक किया है लाइट औरेंज कलर उसको अच्छे से ब्लेंड किया फिर मैंने उसको इंसाइड के कंसीलर से कवर अप किया था ताकि जो भी उसका औरेंज है तो वो उतना पॉप अपना करें अधिये इंसाइड का कंसीलर काफी थिक यह और काफी अच्छा कंसीलर है कि यहां पर उसको कवर करने के बाद ब्लेंडिंग मैंने प्लूम के ब्यूटि ब्लेंडिन से की है यह मेरा फेवरेट ब्यूटि ब्लेंडर है और इससे ब्रेंडिंग बहुत सॉफ्ट होती है कोई भी पैचेस नहीं रहते हैं फिर मैंने इसके बाद आज यहां पर शुगर का फांडेशन यूज किया है वनिला शेट में और इसको थोड़ा थोड़ा आपने पूरे यह फेस पर लगाने के बाद अच्छे से ब्लेंड किया है और यह शुगर का फांडेशन काफी क्रीमी रहता है और काफी ब्लेंड कर लिया है प्लूम के ब्यूटी ब्लेंडर से और आप देख सकते हो यह बेस लगाने के बाद चहरा विक्तम फ्लॉलेस और शॉगर का और यह विदन ग्लोव देता है पिर मैंने उसको भी ब्लेंडर से ब्लेंड किया है अपने हाइप पॉइंट्स पे कहीं पे भी उसके शाप एजस नहीं है और जितने भी मैंने प्रोड़क्ट लगा तो उसके बाद उसको फेसे कनेड़ा के सेटिंग स्प्रे से सेट किया है और इक पर ब्लेंड किया है मेकप करने के बाद अगर मेकप सेट नहीं होता है तो फिर मेकप बहुत जल्दी पैची हो जाता है इसके मैंने शुगर का ब्लश पाउडर ब्लश अपलाई किया है पहले छोटे पाउडर ब्लश से एपल ऑफ द चीक पे और उसको ब्लेंड किया है और यह ब्लश काफी अच्छा हो रीजनेबर है मैं इसको बहुत दिनों से यूज कर रही हूँ यहां पर मैंने आई मैजिक की पैलेट लिया और ब्लू कलर पूरा आईलेट पे अपलाई किया है और उसके बाद मैंने एक्स्ट्रा डेस्ट आफ कर दिया था जो भी प्रॉड़क्ट लगा था अगर आपका प्रॉड़क्ट में ही प्रॉपर्ली डेस्ट आफ हो रहा है तो आप उसको लूस बॉडर से लगा के भी अच्छे से टेस्ट आफ कर सकते हैं यहां मैंने ब्लेंडिंग ब्रिश से जितना भी आई शडू है उसको अच्छे से ब्लेंड किया है जब भी आप डाग मिकप करें और उसके साथ अगर लाइ्ट लिपस के लिए तो वह काफी ऑफ लिए दिपता है एज लाइनर आईशेडू लगाया है यहां पर मेकप अलमोस्ट डन हो गया था और जहां पर भी एक्स्ट्रा अगर कहीं लग जाए तो आप उसको पूली प्रेश से रिमोव कर सकते हैं अब मैं यहां पर लिप्स्टिक लगाऊंगी यहां पर लिप्स्टिक मैंने मेबलीन की यूज की थी और लिप्स्टिक से पहले मैंने काजल लगाया है फिर मैंने अंडर राय को मुमाज अर्थ के क्रेम गलोब कॉम्पैक से एक बार वापस से सेट किया ये काफी अच्छा कॉम्पैक है रिचेन विटामिनी और फिर मैंने फानरेश से पूरा रेस्ट आप कर लिया है कि यहां पर मैंने लिप लाइन किया है शुगर के लिप लाइन से उसके बाद मैं अंदर मेबलीन की लिप्स्टिक से फिल किया है यहां पर मैंने चोटा लिप्स्टिक ब्रश यूज किया है और यह काफी अच्छा शेड बन किया रहा था ब्राउन प्लस न्यूट कलर काफी प्यारा शेड लग रहा था वैसे भी मैं जब भी लिप्स्टिक अप्लाई करते हूं तो दो या तीन शेड मिक्स करते हूं तो यह मेकप अल्माउस्ट था और काफी प्रटी और फ्लॉलेस मेकप हुआ था मैंने यहां पे इनवाइबी का लाइनर लगाया लाइनर मैंने बहुत पतला सा लगाया था क्योंकि अल्रडी मैंने काइंड ओफ स्मोकी आइस की थी यहां पे लाइनर और आई मेकप पूरा कंप्लीट हो गया बेस मैंने पहले ही कर लिया था मेकप आल्मोस्ट डन था यहां पे फिर से मैंने फेस को सेट कर दिया था और यह मेरा पाइनल सेट था मेकप काफी लॉंक स्टे रहा था मैंने प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दो